कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा बसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, आप देख रहे हैं भाग्य गुरु। भाग्य गुरु कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आज आपको बताऊंगा कि आपका आज का पंचांग कैसा रहेगा, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, राहु काल कब है, दिशाशूल कब है, कौन सी तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा करण है, कौन सा योग है, राहु काल कब है, दिशाशूल कब है, चंद्रमा किस राशि पर रहेगा, सारी बातें हम आपको बताएंगे। आज का महामंत्र भी बताएंगे कि महामंत्र का जप कैसे करेंगे और जप करने से आपको क्या लाभ मिलेगा। बारह राशियों की भी बारे में बताएंगे कि आज की बारह राशियां क्या कहती हैं, कौन भारतीय प्रशासनिक सेवा में जाएगा, कौन वैज्ञानिक बनेगा, कौन फिल्म बनाएगा, कौन खेल के क्षेत्र में जाएगा, कौन आज रिसर्च करेगा, किसको पत्रकारिता के क्षेत्र में जाना है, किसको राजनीतिक लाभ मिलेगा और किसका भाग्योदय होगा, किसको भूमि भवन से लाभ मिलेगा, सारी बात बताऊंगा। किस अंक के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको अपार सफलता मिलेगी, सावधानियां क्या बरतनी, उपाय क्या करना है, गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा और आज जिनका जन्मदिन है उनके भी बारे में बताऊंगा, दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा। आप देखते रहिए भाग्य गुरु कार्यक्रम। बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है 2 अक्टूबर 2024, दिन है बुधवार, तिथि है अमावस्या, नक्षत्र है उत्तरा फाल्गुनी और आज करण है नाग, नाग करण है। सूर्योदय हो चुका है सवेरे छः बज के चौदह मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को छः बज के पाँच मिनट पर। चंद्रमा रहेगा कन्या राशि में। आज शुभ मुहूर्त कोई नहीं, इसलिए खरीदारी करने से बचें। राहु काल है बारह बज के दस मिनट से लेकर के अपराह्न एक बज के अड़तीस मिनट तक रहेगा। उत्तर दिशा का दिशाशूल है। आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि दिशाशूल में यात्रा कतई न करें। अगर यात्रा छोटी दूरी की है तो माता पिता का चरण स्पर्श करें, दही, केसर और गुड़ का तिलक लगावें और यात्रा करें, आपका यात्रा शुभद हो जाएगा। राहु काल में कोई कार्य न करने तक कार्य आपका नहीं होगा। दूसरी बात के ध्यान रखना है कि अब आज कोई खरीदारी न करें, कोई नया कार्य की शुरुआत न करें, क्योंकि आज कोई शुभ मुहूर्त नहीं है। आज का महामंत्र है ओम गंग गणपतये नमः। यह जो महामंत्र है प्रथम पूज्य भगवान श्री गणपति जी का है। अगर आप कोई भी नया कार्य करना चाहते हैं या कार्य की शुरुआत करना चाहते हैं या आपके कार्य में विघ्न बाधाएं आती हैं, कोई भी कार्य आपका निष्कंटक नहीं होता, ऐसे परिस्थिति में भगवान गणपति की आराधना करके आप किसी नए कार्य की शुरुआत करें, आपका कार्य संपन्न होगा। भगवान श्री गणेश की आराधना करते समय आप क्या करें कि दुर्वा जरूर अर्पित करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। हम।